नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक और स्पेशल जानकारी लेकर बिल्कुल हाजिर हैं। दोस्तों, अधिकतर कई लोगों का मत ये होता है कि ग्रीन टी पीना स्वास्थ्य के लिए बेहतर तो है, लेकिन इससे आपका वजन कम होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि क्या सचमुच में ग्रीन टी पीने से आपका वजन कम हो जाता है या फिर ये केवल कोरी अफवाह है। तो दोस्तों, पिछले कुछ सालों में ग्रीन टी पसंद करने वालों की संख्या अचानक से बढ़ गई है। कई लोगों का यह दावा है कि इसके सेवन से कैंसर का खतरा कम हो जाता है, तो कुछ का कहना यह है कि ये हाइपरटेंशन में बहुत बेनिफिशियल होती है। तो वहीं कुछ लोगों का यह भी कहना है कि इसे नियमित पीने से डायबिटीज़ की समस्या में काफ़ी फ़ायदा होता है। दोस्तों, अगर इन सारे दावों को एक किनारे रख दिया जाए तो एक बड़ा सवाल ये भी उठता है कि क्या ग्रीन टी वजन को कम करने में फ़ायदेमंद है? इस बात में तो कोई दो राय नहीं है कि ग्रीन टी पीना कॉफ़ी पीने की तुलना में फ़ायदेमंद होता है। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इसमें पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। तो दोस्तों, इस बात को जानते हैं कि क्या ग्रीन टी वाकई में अपने वजन को कम कर सकती हैं। उससे पहले जानने होंगे कि ग्रीन टी में आपको कौन-कौन से तत्व मिलते हैं। दोस्तों, ग्रीन टी में vitamin A, B, B five, D, E, C, K और एच पाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें सेलेनियम, क्रोमियम, जिंक, कैफीन और मैंगनीज भी पर्याप्त मात्रा में होते हैं। इसमें ई सी जी नाम का एक तत्व पाया जाता है। दोस्तों, हमारा शरीर प्राकृतिक रूप से तापमान वृद्धि करता है। यह ताप मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया का ही एक हिस्सा होता है। ऐसे में जब आप एक ग्रीन टी पीते हैं तो शरीर का तापमान कुछ बढ़ जाता है। तापमान के बढ़ने का सीधा मतलब ये होता है कि कैलोरी और अधिक बर्न होगी, और ज़्यादा कैलोरी बर्न होने का मतलब सीधा सा ये होता है कि वजन कम होगा। दोस्तों, ग्रीन टी मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया को और अधिक सक्रिय कर देता है। ग्रीन टी में मौजूद ई जी सी जी नाम का तत्व इसी प्रक्रिया के लिए जिम्मेदार होता है। दोस्तों, बात करते हैं इसमें कैफीन की मात्रा की। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि ग्रीन टी में कैफीन की मात्रा नहीं होती। ग्रीन टी के एक कप में करीब 30 एम जी कैफीन होता है। इसके इस्तेमाल से सक्रियता बढ़ जाती है और इसका सीधा असर काम पर नजर आने लगता है। ऐसे में यह बात तो साबित हो जाती है कि ग्रीन टी के इस्तेमाल से वजन तो कम होता है, लेकिन दोस्तों, वजन कम करने के लिए सिर्फ और सिर्फ ग्रीन टी का आप इस्तेमाल करें और इसके भरोसे बैठ जाएं, ये सही नहीं है। आपको ग्रीन टी के अलावा आपको एक्सरसाइज भी करनी पड़ेगी, डाइट पे भी ध्यान देना पड़ेगा, तब जाके कहीं को आपका वजन कम होगा। लेकिन ऐसा सोचना कि केवल ग्रीन टी पियेंगे और वजन कम होगा तो ये बिल्कुल सरासर गलत है। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की एक जानकारी आप सभी लोगों के लिए, जो कि थी खास तौर पर ग्रीन टी से वजन कम होता है या नहीं होता है, उसके जवाब हमने आपको दिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी यह वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी यह वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।